बाल दिवस पर सबसे अच्छा भाषण कैसे दें, चलिए आपको बताते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको बोलना होगा, आदरणीय प्रिंसिपल सर, सम्मानित शिक्षकगण और मेरे प्यारे साथियों, आप सभी को बाल दिवस की ढेरों शुभकामनाएं। आज 14 नवंबर है। हम सभी जानते हैं कि 14 नवंबर को बाल दिवस के रूप में मनाते हैं। भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म 14 नवंबर सन अठारह को इलाहाबाद में हुआ था। जवाहरलाल नेहरू बच्चों से बहुत प्यार करते थे, इसीलिए बच्चे भी उन्हें प्यार से चाचा नेहरू के नाम से बुलाते थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू का बच्चों के लिए प्यार और सम्मान को देखते हुए उनकी मृत्यु के बाद उनके जन्मदिन को बाल दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। बाल दिवस मनाने का मूल कारण बच्चों की जरूरतों को स्वीकार करना, उनकी जरूरतों को पूरा करना, उनके अधिकारों की रक्षा करना और बाल शोषण को रोकना है, ताकि बच्चों का समुचित विकास हो सके। पंडित जवाहरलाल नेहरू का कहना था कि आज के बच्चे कल के युग निर्माता होंगे। बच्चे ही इस देश का भविष्य हैं, इसीलिए ये जरूरी है कि उनकी शिक्षा और उनके कल्याण पर विशेष ध्यान दिया जाए। हम जितनी बेहतर तरह से बच्चों की देखभाल करेंगे, राष्ट्र निर्माण भी उतना ही बेहतर होगा। बाल दिवस के अवसर पर हम सबको मिलकर बाल अधिकारों के प्रति जागरूकता फैलानी चाहिए। इसके अलावा हम सभी को चाचा नेहरू के विचारों को जीवन में उतारने का संकल्प भी लेना चाहिए। इसी के साथ अब मैं अपने भाषण का समापन करना चाहूंगा। बाल दिवस पर मेरे विचारों को आपने सुना, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आपका बहुत बहुत आभारी हूं। जय हिंद, जय भारत।